नमस्कार A to Z Dishes उशा गोर्जानी में आप सबका स्वागत है आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेर करने जारे एक और थाली की रेसिपी और इसमें मैंने इतनी अच्छी अच्छी चीजे बनाई है खाने में तो अच्छी लगती है साथी साथी है हेल्दी है देख सकते है इसमें न मैंने दाल बेंगन बनाए है यह मिर्ची प्यास फ्राइ बिना है रोटी बनाई है चावल और यह मिर्ची का अच्छी यह सारी चीजे बहुत ही हैल्दी और टेस्टी है तो चले शुरू कहते हैं सिबसे पहले हम बनाएंगे दाल बेंगन हमेशा दाल तो बनाती तो देख सकते गैस कॉन कर ले और यहां पर मैंने एक कप मसूर दाल को विगो के रख दिया था दस से पंदरा मिनिट के लिए तो यह कोकर में डाल देंगे एक लस पानी डाल कर कोकर का धकन देते हुए दो से तीन विसल यानि की दो से तीन सिटी आने तक पका लेंगे जैसे पक जाए पूरा प्रेशर खतम होजा उसके भाद ही धकन को खूलना और आप देख सकते दाल अच्छे से पक गई है देखे बस इस तरह से होनी चाहिए और देख सकते यह अच्छे से पक गई है तो अब हम दाल भेंगन मनाना शुरू करते हैं और यह दाल भेंगन को इसे आपको थोड़ा सा ही भूनना है प्यास को एकदम लाल नहीं करना है बस प्यास को कच्छा पंदूर हो जाए और थोड़ा सा हलका सा ये गुलावी हो जाए देखे इस तरह से तो अब इसके अंदर हम डाल देंगे एक कटावा टमाटर और इसे भी में एक से दो मिनट तक बून लेंगे ताकि टमाटर सॉफ्ट हो जाए उसके बाद यहां पर न मैंने दो से तीन बैंगन ले लिये थे इसे मैंने अच्छे से पानी से वाश करके लंबा काट लिया था तो बस ये डाल देंगे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढखकर दीमी आज पर लगबख तीन से चार मिन तक पकाएंगे ताकि बैंगन अच्छे से पक जाए हलका सा क्रिस्पी भी हो जाए देख सकते हैं तीन से चार मिन हो गया और इसके पकी उज़िए और अच्छे से लाली पावHello गार्वेलिश पावडर आदी चुटी चुटी हमश लावमश पावडर अदी ये 2 glass जतना पानी मैंने के अंतर डाल दिया है क्योंकि दाल सोग करती है तो वस 2 glass जतना पानी डालते और ज़िसे अच्छे से mix करṣ लेना है यस तरह से और जो से mix करने के लिए यसे आपको पकने देना है तकरीवड तोस्ति करें प् neces है अच्छे से यह पकेगी और देखिए अब इसके अंदर में अट करें आधी चोटी चमच गरम मसाला थोड़ी से धन्या के पते और इसे मिक्स करते हो इसे हम और पकाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं टूटल यहां पर चार से पांच मिनिट हो गए हैं और यह दाल बन बहुत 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 ही अच्छी लगती है तो यह दाल बेंगन बनकर तयार है चलिए बनाते हैं यह मिर्ची प्यास फ्राय यह भी इतना टेस्टी लगता है ने रोटी पराटो के साथ उसके लिए देखिए आपको बावनगरी मिर्ची ले लेनी है और यह मोटी मिर्ची भी कहते हैं कई जगह पर यह तीखी नहीं होती है इसे पानी से वाश करके डंठल को काट कर इसे चार टुकडों में इस तरह से लंबा काट लीना है उसके पाद कैस को उन करके पैन रखते रहे हैं इसके अंदर मैट करेंगे एक चमश भग कर तेल तेल जैसे गरम हो जाएना तो इसके अंदर मैट करेंगे दो प्यास इस तरह से लंबे कट की होए और प्यास को अच्छे से भूनना है हलका सा यह लाल हो जाएना तब तक तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले प्यास को इस तरह से मिक्स करते जाए और इसे भून लीजे तो यहाँ पर आप दीख सकते अच्छे से मिक्स करते जारे और दीबे दीडे दीख सकते हैं प्यास का कलर भी चेंज होता जारे और साती इसका तो इसका कच्छापन भी दूर हो रहा है देखिए अब इस तरह से प्यास हो गया हलका सा गुलाबी तो अब इसके अंदर हम एड कर देंगे यह मिर्ची और म धक्कर पकाएंगे ने तब प्याज हलका हलका क्रिस्पी हो जाएगा तो और भी अच्छा लगता है तो देखें मिर्ची को इस तरह से मिक्स करने के बाद इसे धक्कर हमें दीमी आज पर तकरीबन 4-5 मिंट पकाना है बीच बीच में हम चेक भी करते रहेंगे तो यहां पर त तोटल 4-5 मिंट लगेंगे इसे पकने में यहां पर आप देख सकते हैं और 2-3 मिंट हो गए हैं और यह देखें अच्छे से दोनों ही पक गए हैं तो इसके अंदर मैं एट कर रही हूं स्वात के अनुसा नमक इसी के साथ न एक चौथाई चमच हल्दी पावडर आदी चो कि सारे मसाले अंदर तक चले जाए अच्छे से पक जाए तो यहां पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने इसे पका लिया है अब इसके अंदर मैं एट कर रहे हूं नीमबू का रस डाल दीजे इतनी चटपटी मिर्ची लगते हैं यह प्यास मिर्ची इतना टेस्टी जाल चावर बना तो साइट में बना लीजे यह बहुत ही अच्छा लगता है चलिए बना लेते हैं राइस एकदम खिले खिले और बहुत ही टेस्टी जो बेंगन दाल के साथ सबी के साथ बहुत अच्छे लगते हैं तो यहां पर आप देख सकते मैंने गे ले लिए एक कफ चावल यह में छोटे चावल इस्तमाल किया हैं आज आप चाहे तो जो आपके घर पर आप यूज करते हैं वो आप चावल ले लीजे इसे तीन से चार पानी से वाश कर लीजे उसके बाद गैस को उनके के पैन रख दीजे या कड़ाई और इसके अंदर डालेंगे दो कप पानी इसके साथ स्वाद नुसा नमक आदी छोटी चमर गी और अच्छे से मिला लेंगे आप तेल भी यूज कर सकते हैं पर गी से काफी बढ़िया स्वाद आता है खिले खिले बनते हैं अब यह वोश के हुए चावल डाल दे और चावल डालने के बाद इसे मिक्स कर ले अब इसे आपको खुला ही पकाना है जब तक इसका पानी सूख जाए पर बीच पीच में आपको इसे मिक्स भी करते रहना है तक कि नीचे से चावल चुके ना बस इसमें हलका सा पानी रह जाएगा ना तभी इसे हम ढखकर पकाएंगे तो यहां पर आप देख सकते हैं तक अब बना लेते हैं मिर्ची का अचार और यह मिर्ची का अचार रोटी पराठो के साथ बहुत ही अच्छा लगता है उसके लिए आपको यह हरी मिर्ची ले लेनी है इसे पानी से अच्छे से वाश करके कपड़े से पोच लेना है बिल्कुल भी गीली नहीं होनी चाहिए इ अधी चमच हल्दी पाउडर और दोनों को अच्छे से हरी मिर्ची के अंदर मिला लेंगे जैसे कि मैंने आपको कहा हरी मिर्ची बिल्कुल भी गीली नहीं होनी चाहिए अब हम गयस कौन करेंगे पैन रख देंगे एक बड़ा चमच साबु दनिया एक चमच सौफ आधी च लगेगा मिर्ची का आचार देख सकते हैं सभी को भूनने के बाद इन सबको ना मिक्सर जार में डाल देना और अधक कर हलका सा दर्दरा पीस ले रहा है सारा दर्दरा नहीं बस हलका सा दर्दरा होना चाहिए अब उसी पैन को फिर से रख देंगे इसके अंदर हम आधी पहले वो मिर्ची के अंदर वो डाल दे और ये गरम गरम तेल डाल दे अच्छे से मिक्स कर लीजे मिक्स करने के बाद ये आचार तयार है आप इसे तुरंत भी खा सकते हैं और इसे यह तो फिर क्या कीजिए एक बाउल में बिल्कुल भी गीला नहीं होना चाहिए इसमें डाल दीजे एक तम साफ ड्राइ होना चाहिए और इसे ढखकर रख दीजे दो दिन दो दिन के बाद आचार को आप खा सकते हैं इन दो दिन के बीच में आपको थोड़ा-थोड़ा से मिक्स करते रहना है जब आपको टाइम मिले और ये दो दिन के बाद आचार बनकर तही आप असे काफी लंबे समय तक रख सकते हैं ये पराठे थेपले रोटी सबी के साथ बहुत अच्छा लगता है चली बना लेते गर्मा फुली फुली ये आटे की रोटिया जो और भी अच्छी लगती है तो इसके लिए न सबसे पहले आटा गूनेंगे एक बाउल में दो स थोड़ा सा तेल लगा कर आटे को अच्छे से मसल लिए ना है मसल लिएक फिर से तोड़ा सा तेल लगा लेंगे और इसे ढखकर हम पांस से 10 मिनट के लिए रख देंगे रख जरूर दीजए इससे क्या होता है ने रोटी और भी सॉफ्ट और अच्छी बनती है जैसी 10 आटे को आपको फिर से अच्छे से मसल लेना, एक छोटी से लोई निकाल लेंगे, इसे अच्छे से मसल लेंगे, चकले पर रखकर सूखा गेउ काटा चड़कर थोड़ा सा इसे बेल लेना है, उसके पर थोड़ा तेल लगा कर इसे लपेट लेना है, फिर से सूखा गेउ प्रवाइब देखें अच्छे से फूल भी रही है जैसे सिख जाए तो गी लगा सकते हैं तेल या मखन तयार है बढ़िया सी रोटी और यह स्पेशल वेस थाली देखें सारी चीजें बहुत ही कम तेल और कम मसालों में बनी है और खाने में सबी चीजें बहुत ही टेस्टी हेल्दी भी और टेस्ट भी है तो बनाना तो बनता है इस थाली को जरूर ट्राइ कीजें और मुझे कमें सेक्षन बताए आपको कैसी लगी है रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजें शेयर कीजें अपने फ्रेंस और फैमली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक अजय को सब्सके हो राइक कीजें अबर गभ telef की अगरूर वीडियों ने खाज़ और मुझें लग तो।